हाँ जी, हाय एवरीवन, स्वागत आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में। cdlu की तरफ से जो datesheet आई हुई थी, टेंटेटिव datesheet आपके साथ शेयर की थी, आज ये फाइनल datesheet आ गई है। ठीक है, ये फाइनल datesheet आपकी B.Ed 1st year, 2nd year, reappear, regular जो भी है, यहाँ पर आप देख सकते हो, full, fail, reappear, additional, improvement, special mercy chance सभी के साथ में एग्ज़ाम है। ठीक है, और ये जो एग्ज़ाम आपके स्टार्ट होंगे, ये इवनिंग सेशन आपका रहेगा और छः से ही आपके एग्ज़ाम स्टार्ट है। जो टेंटेटिव datesheet थी वो भी छः से स्टार्ट थे, आपके छः सितंबर से थे। तो यहाँ पर आपकी को आपकी जो datesheet थी इसको फाइनल datesheet में कन्वर्ट कर दिया गया है। अब देखते हैं कि आपके आने वाले जो पेपर हैं क्या वो भी सेम हैं या फिर उनमें कुछ चेंजेस किया गया है। सो, यहाँ पर हम ये डिस्कस करेंगे। पिछली जो datesheet मैंने अनाउंस की थी, डाली थी चैनल पर, तो वहाँ पर भी बहुत डाउट थे कि ये क्या है मैडम, बैच 2015 ऑनवर्ड, इसका क्या मतलब है। तो देखिए, जो स्पेशल जो बीएड कर रही हैं, B.Ed स्पेशल 1st year में हैं या फिर बीएड जनरल जो कर रहे हैं, जो नॉर्मल बीएड होती है, उसमें 2015 जो ऑनवर्ड लिखा हुआ है कि 2015 के बाद जिन बच्चों ने एडमिशन लिया है, 2015 के बाद जिन अब तक जितने भी बच्चों ने एडमिशन लिया उन सबके एग्ज़ाम होंगे। यहाँ पर 2015 से लेकर 2020 में, 21 में जिसने भी एडमिशन लिया है, 21 में तो नहीं हुआ, 20 में जिसका भी एडमिशन हुआ है, सभी के एग्ज़ाम आपके साथ में होंगे। तो फर्स्ट पेपर आपका रहेगा Childhood and growing up का। उसके बाद दूसरा पेपर है सात तारीख को, 2nd year का है ये, और बैच वही रहेगा 2015 से लेकर मतलब 2020 तक के सभी स्टूडेंट्स इसमें इंक्लूड होंगे। फर्स्ट पेपर आपका रहेगा Knowledge and curriculum का। उसके बाद है आठ तारीख को B.Ed 1st year general का देखेंगे, contemporary india and Education का पेपर है। उसके बाद है दस तारीख को फ्राइडे है, 2nd year का पेपर है और पेपर रहेगा आपका Creating an inclusive school. उसके बाद ग्यारह तारीख को है, ग्यारह सितंबर को B.Ed 1st year general Learning and teaching का है, टीचिंग एंड टीचिंग एंड लर्निंग एक ही बात है, आगे पीछे वर्ड्स कर दिए गए हैं। तो यहाँ पर उसके बाद है तेरह तारीख को, तेरह सितंबर को B.Ed 2nd year general language across the curriculum ये पेपर रहेगा। उसके बाद है चौदह तारीख को फिफ्टीन ऑफ सितंबर कि B.Ed 1st year का पेपर है, Assessment for learning का। उसके बाद है पंद्रह तारीख को अंडरस्टैंडिंग डिसिप्लिन एंड सब्जेक्ट, ठीक है, ये जनरल के लिए है। उसके बाद है सोलह तारीख को B.Ed special sorry B.Ed general के लिए है ये 1st year, ठीक है, ये आपका Hindi teaching, teaching of Hindi, English, Punjabi and physical science, ठीक है। और भी हैं, ये हैं आपके, आ, ये देखिए यहाँ तक तो अभी तक जो अभी स्टूडेंट्स हैं 2015 से लेकर बाद में जो एडमिशन हुए हैं उनके हैं ये पेपर। उसके बाद आप यहाँ पर ये देखिए, ये है 2010 से लेकर 15 के बीच में जो आ, है ना कि जिन्होंने स्पेशल मर्सी चांस देना है, जिनकी रीअपियर आई हुई है, जिनकी पहले एक साल की बीएड थी उनकी रीअपियर आई हुई है, या फिर कोई स्पेशल मर्सी चांस दे रहा है, एडिशनल एग्जाम कोई दे रहा है, तो ये उनके लिए datesheet है, ये आपकी नहीं है। आपके जो पेपर होंगे वो इनमें से होने हैं।
चलिए उसके बाद है सत्रह तारीख को B.Ed 2nd year का पेपर है जेंडर स्कूल एंड सोसाइटी। उसके बाद यहाँ पर देखेंगे अट्ठारह तारीख को है, ये ओनली 2010 से 15 के बीच में है संस्कृत। ये 2015 के बाद के स्टूडेंट्स का, इनका भी संस्कृत का है। ये 2015 के बाद के जो स्टूडेंट्स हैं होम साइंस का है। उसके बाद है टीचिंग ऑफ कॉमर्स, ये भी आप ही की datesheet है। उसके बाद है teaching and, uh, teaching of science and technology, ये भी आप ही का पेपर है, ठीक है। तो साइंस वाले, सॉरी जनरल वाले हैं या फिर, अ, या फिर आपके जो, अ, स्पेशल वाले स्टूडेंट्स हैं वो अपने अकॉर्डिंग अपना सब्जेक्ट देख लेना, क्योंकि यहाँ पर लिखा हुआ है जनरल एंड स्पेशल, इन दोनों में से किसी का भी कोई भी सब्जेक्ट हो सकता है। उसके बाद है बीस तारीख को, बीस सितंबर को है nd year का वर्क Education का, ठीक है, अगर आपके पास है तो। उसके बाद है इक्कीस तारीख को ये आपका B.Ed स्पेशल एंड जनरल दोनों का साथ में दिया हुआ है। पंद्रह के बाद अगर एडमिशन ले रखा है तो टीचिंग ऑफ इकोनॉमिक्स है, teaching of computer science, music, और ये जो एडमिशन है जो 2010 के 15 के बीच में उनका इकोनॉमिक्स का है। उसके बाद है बाईस तारीख को पेपर B.Ed 2nd year का health physical and yoga education, health and physical education. उसके बाद तेईस तारीख को है यही B.Ed 1st year. यहाँ पर, अ, अपना ये ज़रूर चेक करिएगा कि आप किस, अ, ईयर में बिलोंग करते हैं, ठीक है। First year, अ, सॉरी स्पेशल मर्सी चांस है, रीअपियर है, रेगुलर स्टूडेंट्स हो जो अभी एग्जाम अभी जिन्होंने एडमिशन लिया तो ये चेक कर लेना यहाँ पर, ठीक है। Life science, uh, social studies, mathematics, ये तो हैं अभी जो एग्ज़ाम होंगे। उसके बाद ये स्पेशल वाले ही होंगे, अ, जो उन्होंने स्पेशल मर्सी चांस देना है, मैथमेटिक्स एंड सोशल स्टडीज़ हैं। चलिए उसके बाद है चौबीस तारीख को B.Ed 2nd year का योगा Education का, पच्चीस को है ये जनरल का है, यहाँ पर information communication and educational technology, ये जनरल, जनरल का है B.Ed 1st year का। उसके बाद सत्ताईस तारीख को पेपर है nd year piece Education. उसके बाद फर्स्ट ईयर ये स्पेशल का है, B.Ed 2nd year general paper guidance and counselling है, तीस तारीख को है और ये स्पेशल का है। उसके बाद जनरल एंड स्पेशल यहाँ देखेंगे टीचिंग एंड कॉमर्स का है और टीचिंग ऑफ आर्ट्स है। लास्ट में है आपका एक तारीख को B.Ed 2nd year environmental education, दो तारीख को है, ये आपका स्पेशल का रहेगा। तो यहाँ पर कुछ इंस्ट्रक्शंस हैं, तो इंस्ट्रक्शंस में भी वही लिखा हुआ है, कॉमन, अ, कॉमन ही है इंस्ट्रक्शंस कि आपको पेपर देने से पहले पेपर को चेक करना है, इलेक्ट्रॉनिक गैजेट नहीं लेकर जाने हैं, एक्स्ट्रा शीट नहीं मिलेगी, और जो आपका सिलेबस है वो ईयर वाइज, अ, जो भी जिस भी ईयर में स्टूडेंट्स ने अपना एडमिशन कराया है, क्योंकि, अ, जो सिलेबस है आपका वो चेंज हुआ है अभी, अ, लास्ट टू ईयर में, तो अपने सिलेबस के अकॉर्डिंग सबका पेपर आएगा, ठीक है। और जो सोशल डिस्टेंसिंग है उसका पालन करना है आपको, यही कुछ नॉर्मल सी, अ, इंस्ट्रक्शंस है जो कि दी जाती है पेपर में, ठीक है जी। तो यही आपकी इन्फॉर्मेशन देनी थी। अठारह को आपकी datesheet आई हुई थी, ठीक है। तो यही इंस्ट्रक्शंस, यही datesheet, फाइनल datesheet है ये।
ठीक है जी, जो टेंटेटिव datesheet थी वो भी आपने देखी है, ये फाइनल datesheet है। अब इस अकॉर्डिंग, इस datesheet के अकॉर्डिंग आपके पेपर होंगे। जो पहले datesheet थी उसको हटा देंगे और जो ये है फाइनल datesheet, इस datesheet के अकॉर्डिंग आपके पेपर होंगे, ठीक है। तो भैया आज के लिए था बस इतना ही। जैसे ही आपके पेपर हो जाएं आप मुझे क्वेश्चन पेपर ज़रूर शेयर, शेयर करें। आप मुझे मेल कर सकते हो या टेलीग्राम पर शेयर कर सकते हो। टीचिंग सब्जेक्ट सबके अलग-अलग होंगे, तो सभी को अपनी ड्यूटी निभानी है, अपने क्वेश्चन पेपर ज़रूर मुझे शेयर करें, ठीक है। तो चलिए अपना घर पर रहे, सुरक्षित रहें और ऑफलाइन आपके एग्ज़ाम है तो भाई सोशल डिस्टेंसिंग का थोड़ा सा पालन करें और थोड़ा सा सेफ्टी बरतें, ठीक है। तो अपनी एग्ज़ाम्स की तैयारी रखें। All the best for all, thank you.